देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV news. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।
नीमराना में एसीबी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए जेवीवीएनएल के सहायक अभियंता रमेश चंद्र मीणा को एक लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो महानिरीक्षक दिनेश एमएन ने बताया कि परिवादी Messrs Swani electricals works limited के मालिक देवी सिंह ने एसीबी में शिकायत दी थी कि शाहजहांपुर में एलटी लाइन को अंडरग्राउंड करने का वर्क ऑर्डर रिको ने मैसर्स स्वामी इलेक्ट्रिकल वर्क्स को दिया था। इस कार्य को कंपनी ने जुलाई 2017 में ही पूरा कर दिया था, जिसके बाद रिको अधिशासी अभियंता ने नीमराना सहायक अभियंता को कार्य पूरा का कंप्लीशन प्रमाण पत्र देने के लिए आदेशित कर रखा था, क्योंकि फर्म का एक करोड़ रुपए का भुगतान बकाया था, जिसके चलते सहायक अभियंता रमेश चंद मीणा ने विद्युत आपूर्ति चालू करने की एवज में परिवादी से एक लाख रुपए रिश्वत की मांग रखी थी। इस पर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो Alwar और एसीबी चौकी प्रभारी के नेतृत्व में शिकायत का सत्यापन करवाकर आरोपी को एक लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल एसीबी आरोपी से पूछताछ में जुट गई है। तो आपको बता दें कि Alwar में एसीबी ने बड़ी कार्रवाई की है। नीमराना में एसीबी ने ट्रैप की कार्रवाई करते हुए जेवीवीएनएल के सहायक अभियंता को एक लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। एक कंपनी को वर्क ऑर्डर कंप्लीशन रिपोर्ट जारी करने की एवज में यह रिश्वत की मांग की गई थी, जिसका एसीबी ने सत्यापन करवाया और जाल बिछाकर घूसखोर सहायक अभियंता को रंगे हाथों एक लाख रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। पूरा घटनाक्रम नीमराना का है। नीमराना की यह घटना है जहां पर एसीबी ने ट्रैप की कार्रवाई को अंजाम दिया है। इस कार्रवाई के बाद एसीबी के महानिदेशक दिनेश एमएन ने जानकारी देते हुए बताया कि शिकायत का सत्यापन करवाने के बाद में ट्रैप की कार्रवाई को अंजाम दिया गया है।